Welcome back to shine biology. तो आज हम बात करने वाले हैं chapter number 4 in principle of inheritance and variation class 12। आपकी NCERT बुक में ये चैप्टर 4 है जो के नाम है principle of inheritance and variation. दो जेनेटिक्स का ये चैप्टर बहुत इजी है अगर आप ध्यान से पढ़ते हो तो। जेनेटिक्स वैसे इजी ही सब्जेक्ट है। तो principle of inheritance and variation, तो inheritance क्या होता है, सिंपल शब्दों में शब्दों में सिंपल भाषा में कहे तो जो कैरेक्टर्स होते हैं जो हमारे पेरेंट्स से और चिल्ड्रन में पास होते हैं उसे बोलते हैं inheritance. और जो वेरिएशन क्या होता है, जो कैरेक्टर पेरेंट्स से चिल्ड्रन में या ऑफस्प्रिंग में पास हुए उसमें कुछ उसमें सब डिफरेंस दिखते हैं उसे बोलते हैं वेरिएशन। अब ये हम आगे पढ़ेंगे तो आपको ख्याल आ जाएगा। तो ये इंट्रोडक्शन है आपकी NCERT में लिख, एक पैराग्राफ में लिखा है, तो मैंने यहाँ पे उसे तोड़ के सेंटेंस बना दिया है। तो फर्स्ट सेंटेंस फर्स्ट में क्या लिखा है, Have you ever wondered why an elephant always give birth only to a baby elephant or not some other animal? Or why a mango seed forms only a mango plant and not any other plant? तो क्या बोला है कि जो एलिफेंट है वो हमेशा ही एक बेबी एलिफेंट को ही क्यों बर्थ देता है, कोई दूसरे एनिमल को क्यों नहीं बर्थ देता? और जो मैंगो सीड है उसे सिर्फ मैंगो प्लांट ही क्यों ग्रो करता है और दूसरा कोई प्लांट क्यों नहीं होता? ये सब हमने देखा है, जब हम कोई देखा है हमारे आसपास भी। तो इन सब का जो क्वेश्चन है, सवाल है, उसका हमें आंसर इस चैप्टर में मिल ही जाएगा। Given that they do, are the offspring identical to the parents और do they show difference in some of their characters? Have you ever wonder why siblings sometimes look so similar to each other और समटाइम्स और इवन सो डिफरेंट? तो यहाँ पे क्या बोला है, जो चिल्ड्रन है, ऑफस्प्रिंग है, वो अपने पेरेंट्स से आइडेंटिकल है, कभी टाइम कभी कभी आइडेंटिकल होते भी नहीं है। जो हमारे सिबलिंग्स यानी कि हमारे जो भाई बहन है, कभी तब कभी हमें सेम टू सेम दिखते हैं और कभी डिफरेंट दिखते हैं। तो ये सब क्यों ऐसा होता है? तो इस this and several related question are deal with scientifically in a branch of biology known as genetics. तो इस सब का जो आंसर है हमें इस जेनेटिक्स में मिल जाएगा। तो जेनेटिक्स क्या है? This subject deals with the inheritance as well as the variation of characters from parent to offspring. तो inheritance एंड वेरिएशन क्या है देखते हैं।
Inheritance is the process by which character are passed from on from parent to progeny. It is the basis of heredity. तो क्या होता है, कैरेक्टर जो प्रोजेनी, पेरेंट्स टू प्रोजेनी में पास होते हैं उसे बोलते हैं inheritance. Inheritance कैरेक्टर्स में क्या क्या आता है, जैसे कि आई कलर हो गया, hair colour, skin tone, blood group, जैसे ये सब कैरेक्टर्स है जो पेरेंट टू ऑफस्प्रिंग में पास होते हैं। और वो ऐसा नहीं कि पेरेंट टू ऑफस्प्रिंग में पास होते हैं, जो हमारे ग्रैंड पेरेंट्स है उससे उन, हमारे पेरेंट्स में पास हो गए हुए हो, होता है, और हमारे पेरेंट्स से हमारे में, हमारे से हमारे आने वाली प्रोजेनी में, हमारे आने वाली पीढ़ी में, ऐसे कैरेक्टर ऐसे सब चलता ही जाता है, इसलिए बेसिस ऑफ हेरिडिटी है। एंड वेरिएशन क्या होता है, is the degree by which progeny differ from their parents. तो वेरिएशन क्या होता है, जो प्रोजेनी है, चिल्ड्रन है, अपने पेरेंट्स से डिफरेंट दिखती है। ये हमें पता है, हम हमारे पेरेंट्स जैसे सेम टू सेम तो नहीं दिखे, स्लाइट तो डिफरेंस होता है बहुत, इसलिए उसे वेरिएशन बोलता है। Human knew, knew from early 8000 to 1000 BC that one of the cause of variation was hidden in sexual reproduction. They exploited the variation that were naturally present in the wild population of plants and animals to selectively breed and select for organisms that possess desirable characters. तो क्या बोला है कि जो वेरिएशन है वो नेचुरली पॉपुलेशन में प्रेजेंट है मोस्ट ऑफ प्लांट और एनिमल में। तो उससे हम क्या करते हैं कि उनसे हम कुछ सिलेक्टिव ब्रीड, यानी कि हमें जैसा प्लांट और कोई एनिमल चाहे वो ऐसा बना सकते हैं। For example, through artificial selection and domestication from ancestral wild cow, we have well-known Indian breeds, Sahiwal cows in Punjab. We, uh, Punjab. We must, however, recognize that through our ancestors knew about the inheritance of characters and variation, that they had very little idea about the scientific basis of this phenomena. तो नेक्स्ट बात करते हैं Mendel's law of inheritance क्या है। तो मेंडल law of inheritance में तीन लॉ आते हैं, कौन कौन से हैं? एक law of dominance है, दूसरा है law of segregation एंड तीसरा है law of independent assortment. तो आज हम देखते हैं Mendel's law of inheritance में क्या है सिर्फ। तो देखते हैं, it was during mid nineteen century headway was made in the understanding of inheritance. Gregor Mendel conducted hybridization experiment on garden peas for 7 years and proposed the law of inheritance in living organism. जो मेंडल थे उन्होंने एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किया कि इस पे गार्डन पी प्लांट्स पे। तो अभी आपको मन में क्वेश्चन हो रहा होगा कि मेंडल ने क्यों गार्डन पीस प्लांट ही सिलेक्ट किया, कोई दूसरा प्लांट क्यों नहीं चूज किया। अगर आपको पता है कि मैं क्यों garden peas pea plant Mendel choose किया तो उसका आंसर मुझे कमेंट में बताना। बाकी वीडियो के एंड में मैं इसका आंसर या नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका आंसर बताऊंगी।
During Mendel's investigation inheritance pattern, it was for the first time the statistical analysis and mathematical logic were applied to problems in biology. जो मेंडल के इन्वेस्टिगेशन के टाइम पहली बार statistical analysis and mathematical logic जो biology में यूज हुआ यूज हुआ था। His experiment has a large sampling size which gave greater credibility to the data that he collected. Also, the confirmation of his uh, inference from experiment on successive generation on his test plants proved that his result pointed to general rule of inheritance rather than being unsustained ideas. Mendel investigated characters in the garden pea plant that were manifested as two opposite opposing character. तो मेंडल ने जो कैरेक्टर इन्वेस्टिगेट किया था गार्डन पी प्लांट्स में, वो एक दूसरे से ऑपोजिट है, वो वो, वो ऐसे कैरेक्टर को सिलेक्ट करके उन्होंने इन्वेस्टिगेट किया था। जैसे कि tall and dwarf plant, dwarf यानी कि small plant, yellow and green seed, दो ऑपोजिट कैरेक्टर वाले प्लांट को लेके उन्होंने स्टडी किया था। तो उससे क्या मिला? This allow him to set up the basic framework of rules governing inheritance, which was expanded by later scientists to account for all the diverse natural observation and the complexity inherited in them. Mendel conducted such artificial pollination and cross-pollination experiment using several true breeding pea lines. True breeding uh, lines क्या होती है? Is the one that having undergo continuous self-pollination and so the stable trait inheritance and expression for several generations. तो ट्रू ब्रीडिंग लाइंस क्या होती है कि उसे हम जितनी सेल्फ पोलाइनेशन कराते हैं तो हमें क्या जो स्टेबल ट्रेट मिलता है। स्टेबल ट्रेट यानी कि एक कैरेक्टर कंटिन्यूस हमें एक एक जैसा ही कैरेक्टर्स मिलता है और वो कैरेक्टर कैरेक्टर बहुत सारे जनरेशन तक ऐसे ही एक्सप्रेस होता है। इसलिए हमें मेंडल ने ट्रू ब्रीडिंग पी लाइंस ली थी। Mendel selected 40 true breeding pea plant variety as pair which were similar except for one character with contrasting trait. Some of contrasting traits selected were smooth and wrinkled seed, yellow and green seed, implanted and constricted green and yellow pods, tall and dwarf plants. तो कुछ इस तरह के दो ऑपोजिट कैरेक्टर उन्होंने सिलेक्ट किए थे। मैंने टोटल सेवन कैरेक्टर में स्टडी किया था। कौन कौन से थे? पहले थे सीड शेप, दूसरा वाला seed colour, flower colour, pod shape, pod colour, flower position and stem height. ये सात कैरेक्टर्स पे मेंडल ने स्टडी किया था और इन्वेस्टिगेट किया था। तो देख देखते हैं यहाँ पे भी लिखा है कैरेक्टर्स।
तो स्टेम हाइट जो टॉल और ड्वार्फ यानी कि जो स्टेम होती है वो टॉल भी होता है और ड्वार्फ यानी कि स्मॉल भी होता है। जो सेकंड वन है flower colour, flower colour violet in yellow sorry white. Third one है ये फ्लावर पोजीशन, ऑक्सियल यानी कि जो टॉप पर होता है वो या तो मिडल में होता है टर्मिनल लास्ट एंड पे। Fourth is pod shape, pod shape यानी कि जो उनका ये जो बाहर का जो आवरण है उसे बोलते हैं पोड शेप, जो इन्फ्लेटेड है और कंस्ट्रिक्टेड है। फिफ्थ वन क्या है पोड कलर, जो ग्रीन और yellow. Sixth seed shape, seed कैसा शेप का है, राउंड है या रिंकल है, और सीड का जो कलर है सीड कलर येलो और ग्रीन है। तो मेंडल ने इन सेवन कैरेक्टर का स्टडी किया था। तो नेक्स्ट वीडियो में हम देखने वाले हैं inheritance ऑफ वन जीन। बहुत इजी सा सिंपल सा टॉपिक है। तो thank you for watching this.